तो कुछ ताइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था डेटा एंट्री फ्रॉड पे और उसमें लास्ट में मैंने आपको एक बात बोली थी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द एक और नई वीडियो में तब तक के लिए stay safe and इन लोगों की बैट बजा दो उस वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि किस-किस टाइप के work from home data entry वाले scam हो रहे हैं और हमारे देश में बहुत सारे लोगों को part time jobs, work from home ऐसी requirement रहती है और ये उसी चीज़ का फाइदा उठाकर लोगों को part time job offer करते हैं data entry का typing work और उसके बाद लोगों को बोलते हैं कि आपने हमारा काम अच्छे से नहीं किया या फिर आपने हमारा काम complete नहीं किया given time में और इस बात के लिए हम आप पे legal notice ठोक रहे हैं और आपसे 1000 रोपे की penalty चार्ज कर रहे हैं और काफी लोगों को ये बात सची लग जाती है और लोग पैसे भी pay कर देते हैं पर काफी लोगों ने पूछा कैसे आखिर इनकी band कैसे बजाएं क्योंकि police के चक्कर भी नहीं काटने पसंद हैं आपको और अगर आप उस वीडियो के comments में जाकर देखोगे तो हजारों लोगों ने ये बोलाए कि ये same fraud हमारे साथ भी हो रहा है इवन मेरे पास लोगों के Instagram पे DM भी आये हैं कि जो आपने वीडियो बनाया है same to same fraud हमारे साथ भी हो रहा है इनके किलाफ जादा लोग police complaint भी नहीं करवा रहे हैं क्योंकि लोगों को police के चकर काटने में इतना खास interest नहीं है और आपके भोलेपन का फाइदा उठाकर ये आपको विश्वास दिला देते हैं कि यही लोग सच्चे lawyers हैं और यही लोग सच्ची कमपनिया हैं जो आपसे पैसा मांग रही हैं बट यह total 100% fake कमपनिया हैं और इसका proof मैं आपको पुराने वीडियो में अरड़ी दे चुका हूँ तो अब point यह आता है कि इन लोगों से बदला कैसे लिया जाए क्योंकि इन लोगों ने अपनी बहुत मनमानी करके भोले वाले लोगों से पैसा लूट आए तो अगर आप इनका शिकार अलरड़ी बन चुके हो तो यह वीडियो आपको देखना चाहिए मैं आपको बताऊंगा कि अगर पुलीस आपकी मदद नहीं कर रही है तो आप matters को अपने हाथ में कैसे ले सकते हो वो भी बिलकुल legally आप legally इनसे कैसे बदला ले सकते हो और अग मेरी favorite movie Interstellar का एक बहुत famous dialogue है whatever can happen will happen तो आपको यह सोचकर बैठना नहीं है कि आपके साथ नहीं हुआ तो आपको tension की कोई बात नहीं है आपको आज action लेना बहुत जरूरी है और मुझे इसमें आप सब की support की बहुत जरूरत है क्योंकि आप सब लोग मिलकर यह काम करोगे त अगर आप चाहते हो कि इंतजार ना करें तो आपको आज action लेना और मैं आपसे जादा नहीं मिनट मांग रहा हूँ चार पांच मिनट मांग रहा हूँ एक बार ताकि इन लोगों का होसला तूट सके तो दोस्तों चानल की नीती यह कहती है कि किसी भी अपने दुश्मन पर हमला करने से पहले उसके बारे में जान लेना चाहिए know your enemy before attacking तो सबसे पहले हम फटा फट से जान लेते हैं इनके कुछ तौर तरीके जिनके थूँ यह मासूम लोगों को बेवकूफ बनाते हैं सबसे पहले इनके source of trapping क्या है किस तरीके से लोगों तक पहुंचते हैं तो number one उसमें तरीका होता है newspaper ads या फिर posters जो आपको अकसर खंबों पर दीवारों पर या ऐसे college के आसपास लगे वे दिख जाएंगे number second इनका तरीका होता है facebook या फिर instagram ads के थूँ या facebook groups के थूँ आप facebook पर देखेंगे तो आपको अकसर data entry jobs के poster दिख जाएंगे जिसमें ज्यादा तर fraud होता है और number 3 इसमें आपको दिखेगा google ads इनकी website जो होती बड़ी basic होती है google उन website को rank 1 पे लाता है rank 2 या page 1 पे लाता है जिनमें बहुत अच्छा content होता है जो genuine होती है बहुत लंबे समय से चन रही होती है लेकिन इनकी website पर ये सारी चीज़ें होती नहीं है तो ये क्या करते है Google को पैसा देते है ads की form में अपना website टॉप पे दिखाने के लिए और ज्यादा तर लोग जब online data entry या इस तरी की कोई चीच search करते हैं और टॉप पे website उनको ये वाली दिखती है वो आगे ये छोटा सा ad mark देखना पूल जाते है उनको लगता है genuine website है और उ major ways है जिनके तुरू लोगों से पैसा इन companies के पास चला जाता है number one ये frauds पैसा मांगते है refundable security deposit के form में number second ये मांगते है registration fees के form में number third ये मांगते है software fees के form में और number four और सबसे common तरीका breach of agreement की penalty के नाम पर यानि एक बार आपने agreement इनके साथ sign कर दिया फिर आपके agreement के मुताबिक आपके काम में आदो गलती निकालेंगे या बोलेंगे आपने काम पूरा नहीं किया या आपको ऐसा काम दे देंगे जो पूरा किया ही नहीं जा सकता या जिस software पे आपको काम करना है वो software ही बेकार होगा basically आपको 10-12 दिन भी खराब करोगे काम करोगे और उस काम का कोई मतल देंगे कि देखो acquies has been registered against you in Gujarat court वाला नदीम का एक और तरीके से ये लोगों को फसा लेते हैं मानलो कोई company आपको अप्रोच करे data entry का काम दे और आपको सारे rules and regulations समझा दे और वो इतने specific rules होते हैं कि वो सुनके आपको लगता है कि यार ये तो authentic company का ही काम लग रहा है 80% accuracy मा मुझे बस इतना सा type करना है या इतने दिन का काम है बडले में मुझे 20,000 रुपे मिलेंगे आप agree कर देते हो आपके agree करने के बाद आपको कोई दूसरा इंसान call करता है वो बोलता है कि मुझे ऐसा पता चला है कि आपके पास 20,000 रुपे का कुछ काम आया है वो काम मैं आप आपको 10,000 रुपे में करके दे दूँगा आपको मेहनत भी नहीं करनी आप बलके उनसे डबल काम उठालो और सारा काम इधर मुझे देते जाओ मैं आपको 10,000 में बलक काम करके देता रहूँगा आपका भी फाइदा मेरा भी फाइदा 50-50 बाट लेंगे और आपको लगता कि वो बंदा काम करके मुझे देगा और जब मैं finally काम submit कर दूगा तो मुझे भी मेरे 20 तो मिल जाएंगे और वहाँ पर वो लोग खेल जाते हैं क्योंकि ये बंदे दोनों मिले हुए हैं आपने 10,000 दिये उसके बाद company आपका कोई phone won नहीं उठाने वाली है और हो सकता है even better व आपको फसाया जा सकता है अब बात करने थे बहुत important कि in fraud website को आप detect कैसे कर सकते हो देखते ही detect हो जाए ये कैसे आपको समझना चाहिए सबसे पहले आगर आप इसमें देखें कि ये promise करते हैं आपको thousands of rupees of earning मैं आपको बदा देता हूँ अपने personal experience से क्योंकि हम second companies का data processing करते है salaries का तो हमको पता है कि data entry operator की generally salary क्या रहती है data operator की typical जो entry level salary रहती है वो 200-300 रुपे per day से लेकर 300 रुपे per day तक होती है यानि 6,000 रुपे मैंना से maximum 19,000 रुपे मैंना ये fresher को मिलता है लेकिन ये companies promise करती है घुसते ही आपको 25-30-40,000 रुपे पर मैंना वो भी घर से बैठे-ब data work from home जो 100% fake है अगर आपका काफी experience आप बहुत तेज data entry करते हो तो फिर भी इतनी ज्याज़ा job मिल सकती है लेकिन fresher को इतनी high salary नहीं मिलती है तो ये अगर आप कहीं पड़े तो मान लीजी ये fraud है अगर आपको कोई भी website google ads के में, facebook ads में data entry jobs को promote करते दिखे तो 90% वो fraud होगी आप समझे कि किसी भी company को अगर data entry operators की जरूत है तो google पर ads क्यों लगाएंगे except कि वो ऐसी कुछ website हो जैसे shine, monster वगफलार अटीम का जिनका काम ही है लोगों को तक नौकरी पहुचाना कोई individual website, data entry operators, google पर ad लगा कर क्यों लेगी ये मेरे समझ से बाहर है क्योंकि इस देश में अभी इतना भी रोजगार नहीं है कि आपको आसानी से लोग job के लिए नहीं मिल पाएं नमबर तीन, जिन भी websites पर आपको देखे है 100% genuine, 100% real, वहाँ पर आपको proof देखे, उस website का sin number, उस company का sin number इत्यादी वहाँ पर दियावा हो, certificates दिये वे हो, तो भी मान लेना चाहिए कि 90% वो website fake है, कोई भी real website, अपनी website पर ये तो नहीं लेखेगी कि 100% genuine, 100% fake, चोर की दाड़ refundable security deposit हो, चाहिए registration fees हो, fraud, पांच बाचीज आपको सबना चाहिए, अगर ये आपसे photo मांगे, आपसे sign मांगे, आपको agreement कराने के लिए, again fraud, तो ये हमने अपने NME को जान लिया, अब आता है मुद्दे की बात पर और पर action कैसे लेना है, आपको मेरे जो तरीके लगेंगे, थ पर 100 लोगों ने भी माल लेजिए, अपने 5 मिनट एक ऐसी fake website पर invest किये, तो अगले जो व्यक्ति जो उस website का owner है, या जो काम चला रहा है, उसके तो 500 मिनट खराब हो गए, यानि उसका पूरा दिन खराब हो जाएगा, जागरुब जनता से ही भिड़े रहने में, और ऐसे अ मचते हैं, आपको क्या करना है, number one और सबसे मज़ेदार तरीका, आपको Google पर सर्च करना है, online data entry job, data entry job from home, इस तरह के keyword, और जब आप ऐसा सर्च करेंगे, तो आपको दिखेंगे Google के ads, आप देखिए ad को कैसे detect करना है, यह आगे जो छोटा सा ad लिखा होता है, यहां से आप ad को detect कर सकते हो, अब इसमें से कुछ website तो आपको पता होगा, जो genuine है, shine, monster, इस तरह के job portals के अगर link आ रहे है, तो वो genuine है, लेकिन उसके अलावा, generally जो website dot in से खत्म होती है, या ऐसी लंबे-लंबे नाम वाली website आती है, यह सारी के सारी fraud होती है, तो अगर आप और कुछ भी न इस पर click करेंगे, इन frauds का कुछ पैसा लगेगा, जो Google इनके credit card से काट लेगा, क्योंकि इन्हों ने अपना ad लगा रखा है, और हर click का इनको पैसा देना पड़ता है Google को, और जब हमारे हजारों लाखों subscribers, viewers, इन website पर ऐसे click करते रहेंगे, तो इन frauds का पैसा धेर सारा Google के जिसका इसको कुछ भी return नहीं मिलेगा, मान लीजे किसी एक website पर 5 रुपे click की rate है, और 1000 लोग भी per day click कर लेते हैं, तो इन frauds का 5000 रुपे तो सीधा गायब हो गया, दूसरी चीज क्या करने हैं आपको, दूसरी चीज बहुत आसान है, अगर आपको पता चले कि ऐसी कोई fraud website चल रही है, आप उस fraud website का complete link, HTTPS से शिरू करके www, पूरी website का link, और अगर उस website में कुछ phone number और email ID भी है, तो phone number और email ID नीचे comment में हमारे साथ share करिए, आप उस पे लिखिएगा fake data entry website, उस website का link, उस website का phone number और email ID नीचे comment में share करिएगा, हम क्या करेंगे, इस जितने भी हमारे का comments आएंगे, क्योंकि हम अकेले इस देश पर की सारे fraud websites को नहीं डूण सकते हैं, आपका support लगेगा, आप जैसे जैसे comments में हमारे साथ ही website share करते जाएंगे, हम उन पूरे comments का एक blog बना कर, इस video के description में link कर देंगे, ताकि कोई भी व्यक्ति online search करे, तो उन्हें ये सारी website के link ब फिल कर देना है, आपको इन fraud website के phone number पर जाना है, और वहाँ पर WhatsApp करना है, I'm interested in data entry job, आपको इनके email पर mail डालना है, I'm interested in data entry job, आप बोलेंगे, मैं ऐसा क्यों करूँगा, मैं चागरूप जनता हूँ, अरे आपको इसी लिए करना है, जब आप में से धेर सारे लोग, इन websites पर जाकर अपना form फिल करेंगे, तो इनके representative, इनके employees वगेरा आपको form भेजेंगे आगे करें, आपको आप registration चार्ज बे करिए, ये करिए, वो करिए, बहुत अच्छा काम है, और इसमें धेर सारा उनका समय व्यर्थ हो जाएगा, आप सोचेंगे कि आपका तो सिर्फ 4-5 मिनट गया, लेकिन महाँ पर जो भी operator बैठा है, जो भी employee बैठा है, या जो fraud person बैठा है, अगर वो हमारी labor lawyer की 100 लोगों से भीड़ जाता है पूरे दिन, तो 100 में से conversion तो होंगे 0, और उसकी पूरी salary, उस fraud data entry वाली website को चिपने वाली है, तो आपको ये ही करना है, in fact अगर ये आप से agreement मांगे, उसके लिए agreement के लिए photo और sign मांगे, तो अपनी photo और sign, किसी की भी photo और sign भी भेज़ दीजिए, और फिर इनके आगे मज़े लीजिए, जैसे जैसे ये आपको डराते है, अरे आपके case register हो गया है, आप बोलिए, अरे ऐसे कैसे, नहीं नहीं sir, please case register मत करो, मैं यूमर करते रही है, उनको entertain करते रही है, और उनका जादा से जादा समय खराब कर दीजिए, इनकी जो success rate है, दस में से मान लीजिए, पांच लोगों का अभी ये फसा देते हैं, ऐसा होना चीक कि सो लोग इनको पूरे दिन में मिल रहे हैं, और उसमें से एक भी मुर्गा नहीं फस रहा है, इनको पूरी तरीके से आपको हताश कर देना है, तो तीसरी चीज ये करनी है, और मान लीजिए, आप ये तीनों ही चीज़े नहीं कर सकते हो, इतना भी आपके समय नहीं है, एक छोटी सी चीज करिए, इस वीडियो को आप शेयर करिए ज्यादा ज्यादा और जब हमने ये डेटा इंटरी फ्रॉड का वीडियो बनाया है, तो हमें पता चला कि नहीं सिर्फ डेटा इंटरी फ्रॉड और भी ऐसे कई सारे मास स्केल पर फ्रॉड चल रहा है, जिनमें हजारों लोगों को एवरी डे बेवकूफ बनाया जा रहा है, फॉर एक्जमप मिलता है, हम और ऐसी तरीके वीडियो आपके रिसर्च करके लेके आने की कोशिश करते रहेंगे, तो दोस्तों आज के एपिसोड में इतना ही, हमें कमेंट्री बताइए आपको हमारे एफुर्ट कैसा लगा, लेबर लोग एडवाइजर के सभी जागरुक जनता को मेरा